मादर प्रदेश के आर्धिक राज़दान इन दोर में भले ही पुलिस कमिशनर सिस्टम लागू हो गया हो लेकिन इससे बदमाशों को कोई फर्क नहीं परता नदर आ रहा है यही बज़ा है कि बदमाश आयद दिन चोरी और लूट को अंजाम दे कर पुलिस को चुनौती दे रहे हैं ताज़ा मामला कनाडिया थाना श्रेत्र की पॉश कोलोनी श्रीजी वैली का है जहां बदमाशों नी बड़ी चोरी घटना को अंजाम दिया है मामला कनाड़े थाना श्रेत्र के श्रीजी वैली कॉलोनिका है यहां रहने वाले पांडे परिवारीक समारोहों में शामिल होने के लिए भुपाल गया हुआ था इस दुरान सुनसान घर को देख अग्यात नकापोश बदमाशों ने घर का ताला तोड अलमारी में रखे लाग रुपई मुल लेके सोने चांदी के आभुशन और नगदी रुपई लेके फ्राल हो गया वही आसपास की घरों में भी छोटी मोटी चोरियों को बदमाशों ने अंजाम दिया है सोचना पर पुलिस ने परप्रन दर्च कर आसपास लगे CCTV फुटेज खोंगा ले जहां छे नकापोश बदमाश CCTV कैमरों में नजर आ रहे हैं इसे आधर पर पुलिस अग्याद बदमाशों की धर पकड में चुट गई है तो फिर दोनों ने आके देखा तो उन्हों ने देखा कि अलमारी बगएरा सब बिखरी पड़ी है तो उनने फिर मुझे तुरंट पांच बेजे सुबा फोन किया पांच साथ पे तो फिर मैं निकल आई वहां से हम लोग एक घंटे बाद निकल आए सब घर में रखा था लॉकर में क्योंकि सिर्फ एक दिन के लिए मैं गई थी तो फिर नहीं तो मैं देखे जाती हूँ बाजी में भावी को बट मुझे पता था मुझे कली वापस आना है दो पहर में तो मैंने एक दिन में मैं आई जाओंगी करीब 6 लोग दिख रहे हैं उसमें तो मैंन डॉर से में डॉर से लॉक तोड के आए नहीं ऐसे तो किसी को भी नहीं थी अब कह नहीं चाहिए कि बैग जब अपन कार में रख रहे हैं या थुच है तो देख जाता है कहीं जा रहे हैं तभ इतना बड़ा बैग रखके ले जा रहे हैं मिस्स अनकिता पंडे कि अपने परिवारिक खाम से अपनी पचनी के साथ बच्चों के साथ बोपाल गए हुए थे उनके पड़ोसी द्वारा सुचना दी गई कि उनका घर का जो है लाइट चल रही हो ताला तुटा हुआ है जिस पर उनके द्वारा चेक के आगाया तो पाया गाया कि अग्याद वक्तियों द्वारा उनके घर में रात में जो है गु फिलाल देखना होगा कि पुलिस कब तक बदमाशों को गिरफतार करती है एंदोर से हर्दिक प्रजापत की रिपूर्ट